सब्सक्राइब कीजिए यूवर्ड हब यूटूब चैनल को और साथ में बेल आइकोन को भी दबाए ताकि आप देख सके आने वाली न्यूव वीडियोज सबसे पहले एक entrepreneur होने का मतलब क्या होता है आज देश में जहाँ startup, e-commerce, hyper local और YouTube जैसी चीज़े boom पर हैं तो अपने failures के लिए घर वालों को blame कर रहा है अपने failures के लिए घर वालों को blame कर रहा है, हर दूसरा इंसान आज खुद को एक entrepreneur claim कर रहा है लेकिन कौन होता है एक सचा entrepreneur कभी सोचा है यार एक entrepreneur वो इंसान होता है जो अपने 5 साल plan कर रहा होता है जब बाकी लोग अपने weekends plan करते हैं एक entrepreneur की जिद होती है काम्याभी, एक entrepreneur की मजबूरी होती है काम्याभी, एक entrepreneur का नशा होती है काम्याभी एक entrepreneur के जहन में बस एक ही बात होती है that I'll be successful not immediately but definitely उसको जलना पड़ता है, उसको लड़ना पड़ता है, जिसके बारे में सोच के लोगों की फट जाती है, उसको हर वो काम करना पड़ता है उस चीज को reality बनाना होगा, जो बाकी लोग सुनके ही कहेंगे, सलय यह तो हो ही नहीं सकता, it's impossible, उस टाइम वो बोलेगा, that I am possible अपने अंदर वो जजबा लेकर आओ, वो बार बार गिर के उठने का जजबा, वो जनून, कि जब वजूद के मिटने पर आए बात, तो दिखा सको दुनिया को अपनी उकात, क्योंकि जिसके सर पर होता है उसका हाथ, किसमत भी हो लेती है उसके साथ, वो या तो जीत जाएगा, जिन्दी में बस यही दो चीज़े तो होती है, एक entrepreneur को यह वाद पता होती है, कि उसके इरादों का कोई कुछ उखाड नहीं सकता, वो कुछ नया सीख चाहे, लेकिन कभी हार नहीं सकता, जिस टाइम, क्योंकि जिस टाइम उसको लगा कि वो हार चुका है, गेम, ओवर, वो action लेगा, जब दुनिया सोचती रहेगी, वो कामयाब बनेगा, दुनिया बस बाल नोचती रहेगी, वो कुछ बड़ा सोचने की जुरुरत करेगा, जब बाकि लोग 9 to 7 जॉब के जाल में फसे रहेगे, वो sacrifice करेगा, जब दुनिया EMI पे iPhone 7 लेने का प्लान वो अपना business plan लिखेगा, जब दुनिया बाबो और लफ्यू अपने phone पर type करेगी, वो अपनी किसमत का राजा होगा, अपने vision का गुलाम होगा, दुनिया उसको देख के motivate होगी, क्योंकि एक दिन उसका भी नाम होगा, बोलता उसका काम होगा, सबकी जुबां पर बस सलाम ह लेंबोरगीनी एवेंटेड डोर होगी उसके पास, हर एक एशो और राम का इंतसाम होगा, जीफ और गर्फरेंड नहीं, जीफ और गोल्स होगी उसकी priority, हमेशा भूखा, कभी satisfy ना होने वाला, चाहे कुछ भी हो जाए, कभी नहीं रुकेगा, वो criticism और negativity को fuel बना के यूज करेगा अपने अगले targets की गाड़ी को start करने के लिए, अच्छे वक्त में विनम्र, दुनिया को बदलने के लिए, बेसब्र, सचिन बंसर, कुनाल बहल, विजय शेखर शर्मा, रितेश अगरवाल, भावेश अगरवाल, इन सब को पता था, कि साला एक दिन किसमत चमके गया और जब चमकेगी, तो सब के तोत्ते ऊड़ जाएंगे, ये कार देख रहे हो, ये है मेरी dream car, आजकल जब लोग 4-5 लाख रुपे की wagonar में बैठके खुद पे अभिमान करने लगते हैं और रिक्षे वालो और आटो वालो के सामने धौस जमाते हैं, इस गाड़ी कीमत 5 करो और मुझे confidence है, that very soon, I'm gonna own this car, I'm gonna drive this car, लोग बाते करते हैं, मैं करके दिखाऊँगा, दिल्ली की सड़कों पे इस गाड़ी को दोडाऊँगा, क्योंकि देखे थे जो सपने, आज उनके करीब हूँ, खुद ही बनाया मैंने, वैसा नसीब हूँ, सबने कहा, impossible है यार, सोच या मैंने अब मैं हूँ तैयार, लोग क्या कहेंगे, कपूर साब क्या सोचेंगे, देख के जुनून मेरा अपने बाल नोचेंगे, बनूंगा कामियाब, हम मन में फिश्वाश है, आलस से हूँ दूर, बस जीतने की प्यास है, कुछ आस है ये खास है, बस जीतने की प्यास अब मन में ना गुरूर है इगो भी कोसो दूर है हेटर्स मेरे सारे जलने पे मजबूर है अब मैं क्या करूँ इसमें मेरा क्या कुसूर है बस स्लो नहीं होना मुझे मनजल थोड़ी दूर है जी हाँ दोस्तों मनजल थोड़ी सी दूर है और सिफ खुद के लिए नहीं, सब की help करो यार क्योंकि हम एक दूसरे को support करेंगे तब ही तो अपना India grade बनेगा न क्योंकि हम youth में ही वो ताकत है कि इस देश को इस प्रिथवी का सबसे best बना सकते हैं तो इस वीडियो को जितना हो सके भाई चितना हो सके, दबा के शेयर करो चाहे तो अपने चैनल पर रही अपलोड महार दोगा मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता है मैं कोई कॉपिराइट क्लेम करने नहीं आने वाला बस लास्मी यह होलुआ कि विश्यू आल थे बेस्ट अबी वाईरल, साइनि ओड़ अबी बड़ाऊ थे अपलोड सेश्वाद सेश्वाद सेश्वारा लाईरण इसरी बेस्वाद सेश्वार बस्तुछ याद सेश्वारेटं उर्वाद झाल परन उर्ढ झाल झाल